हेलो एवरीवन तो आज हम देखने वाले हैं क्लास टेंथ की एक्सरसाइज 8.2 का question number three. If tan A plus B is equal to root three and tan A minus B is equal to one upon root three और कंडीशन दी हुई है कि ए प्लस बी जो है ज़ीरो से बड़ा और नाइन्टी के इक्वल या फिर नाइन्टी से छोटा है। दूसरी कंडीशन ये दी है कि ए बड़ा है बी से तो हमें फाइंड करना है ए एंड बी ठीक? तो देखिए, सबसे पहले जो हमारे पास गिवन है, हम उस पर आते हैं और फिर देखते हैं आगे हम क्या कर सकते हैं। देखिए, हमारे पास गिवन क्या है? गिवन है tan A plus B is equal to root three. देखिए यहाँ tan A plus B equal to root three है। किस टेन की वैल्यू रूट थ्री होती है, एक बार हम पता कर लें। तो किस टेन की वैल्यू रूट थ्री होती है? टेन सिक्सटी की वैल्यू। तो क्या हम यहाँ रूट थ्री की जगह हम क्या लिख सकते हैं? सिक्सटी डिग्री, टेन सिक्सटी में लिख सकते हैं। तो टेन ए प्लस बी यहाँ पे हम लिख लेते हैं क्योंकि रूट रूट थ्री किस टेन की वैल्यू होती है? टेन सिक्सटी की। तो रूट थ्री की जगह हम ये भी लिख सकते हैं टेन सिक्सटी। और टेन में ही हमने क्यों लिखा? क्योंकि दो इधर भी टेन था तो ये हमारा लिखने हमारा लिखने का ये पर्पस था कि दोनों साइड से ये टेन कैंसिल हो जाए, ठीक। अब देखिए दोनों टेन कैंसिल हो जाएगा और बच्चे का क्या, A plus B is equal to sixty degree. इसको हम ले लेते हैं इक्वेशन वन। देखिए जो फर्स्ट हमारा दिया था उससे हमने एक इक्वेशन निकाल लिया, अब सेकंड वाले से भी हम दूसरा इक्वेशन निकालते हैं। एंड दूसरा गिवन क्या है, tan A minus B is equal to one upon root three. यहाँ भी वही काम करते हैं कि टेन की value one upon root three होती है, टेन थर्टी की वैल्यू होती है। तो tan A minus B equal to ये क्या हो जाएगा, टेन थर्टी डिग्री। फिर देखिए दोनों साइड टेन है, दोनों कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या, A minus B equal to thirty degree. तो A minus B is equal to thirty degree, ये बन गया इक्वेशन टू। अब देखिए हमारे पास दो इक्वेशन है, linear equation with two variable, a plus b equal to sixty degree, a minus b equal to six thirty degree. तो आ, हमने दो हम दो मेथड जानते हैं सॉल्व करने के लिए, कौन सा, सब्सटीट्यूशन और एलिमिनेशन। तो किसी एक से इन दोनों को सॉल्व करके ए और बी निकाल लेते हैं और वही हमें क्या करना है, फाइंड करना है। तो इन दोनों इक्वेशन को आ, मैं यहाँ पर एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करने वाली हूँ, ठीक है। तो अब देखिए हम क्या करें, देखिए पहले इक्वेशन में ए प्लस बी है, दूसरे इक्वेशन में ए माइनस बी है। बी की साइन यहाँ प्लस में, बी की साइन यहाँ माइनस में, अगर हम दोनों इक्वेशन को आपस में ऐड कर दें, ठीक है, ऐड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, बी कैंसिल हो जाएगा और ए की वैल्यू निकल आएगी, ठीक। तो हम क्या करने वाले हैं, इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को ऐड करने वाले हैं। पहले लिख लें यहाँ पर on adding equation one and two, one और टू को ऐड करने पर देखिए क्या आएगा। पहले लिख लेते हैं वन क्या है, A plus B is equal to sixty degree और ये वन हो गया, और टू क्या है, A minus B equal to thirty degree.
देखिए एलिमिनेशन से सो बी यहाँ प्लस में बी यहाँ माइनस में, दोनों कैंसिल हो जाएगा। दोनों को अगर हम ऐड करेंगे बी प्लस में बी माइनस में है बी में से बी माइन बी में अगर हम प्लस बी में माइनस बी को ऐड करेंगे तो ये जीरो हो जाएगा ये टर्म और यहाँ क्या आएगा ए प्लस ए तो ये क्या हो जाएगा टू ए आइए सिक्सटी प्लस थर्टी क्या आ जाएगा नाइन्टी डिग्री यहाँ से अगर हम ए निकालें ए के साथ टू मल्टीप्लाई में वहाँ टू डिवाइड में चला जाएगा। तो हो जाएगा नाइन्टी डिग्री अपॉन में टू तो ए की वैल्यू इस तरह से क्या आ गई? ए की वैल्यू आ गई फोर्टी फाइव डिग्री ठीक है? अब हमें बी निकालना है। देखिए, अब हमारे पास ए है तो ए की वैल्यू हम चाहे इक्वेशन वन में पुट कर लें या फिर इक्वेशन टू में पुट कर लें, कहीं भी पुट करके बी निकाल सकते हैं। तो हम ए की वैल्यू यहाँ पर क्या करने वाले हैं? इक्वेशन वन में पुट करने वाले हैं। ठीक? लिखते हैं यहाँ पर put A equal to forty five degree in equation one. Equation one क्या है? A plus B equal to sixty degree. तो ए की जगह हम क्या रखेंगे? Forty five degree plus B is equal to क्या है? Sixty degree. यहाँ से हमें बी फाइंड करना है। बी के साथ फोर्टी फाइव क्या है? प्लस में है तो दूसरी साइड जाएगा तो माइनस हो जाएगा। तो यहाँ से हम बी निकाल लेते हैं। बी बी के साथ देखिए ये प्लस में है तो ये इधर ये इधर प्लस में है, इधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा। ठीक है, फोर्टी फाइव यहाँ प्लस में है, यहाँ सिक्सटी पहले था तो सिक्सटी डिग्री, और ये यहाँ प्लस में है तो उधर माइनस हो गया फोर्टी फाइव डिग्री। क्या आ जाएगा माइनस करके? फिफ्टीन डिग्री। तो बी की वैल्यू आ गई फिफ्टीन डिग्री और ए की वैल्यू क्या आई है? फोर्टी फाइव डिग्री। तो हम एक बार लिख लेते हैं, therefore A equal to forty five degree और बी क्या आ गया? फिफ्टीन डिग्री। देखिए जो हमारी कंडीशन दी थी क्या वो उसको सेटिस्फाई कर रहे हैं? देखिए ए आया फोर्टी फाइव, बी आया फिफ्टीन। जरा क्वेश्चन पर आते हैं। देखिए क्वेश्चन में दिया हुआ था कंडीशन कि हमें जो ए प्लस बी निकालना है, ए प्लस बी दोनों का सम क्या होना चाहिए? जीरो से बड़ा और नाइन्टी के इक्वल या नाइन्टी से छोटा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर ये जो हमारा आया है फोर्टी फाइव और फिफ्टीन, इन दोनों को अगर हम प्लस करेंगे क्या आएगा? सिक्सटी। तो ये जीरो से बड़ा भी है और नाइन्टी से छोटा भी है। ठीक है, और दूसरी कंडीशन देखिए क्या है, दूसरी कंडीशन दी थी कि ए ग्रेटर देन होना चाहिए बी से, मतलब कि ए बड़ा होना चाहिए बी से। तो देखिए ए हमारा बड़ा है बी से। ठीक है, तो इस तरह से ये आंसर आ गया।